हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है एक ऐसा प्लांट जो बल्ब से ग्रो होता है और उसका जो फूलों का सीज़न है वो आने ही वाला है। अगर आपने नहीं लगाया तो उसको लगा लीजिए। कहाँ मिलता है, कितने प्राइस में मिलता है, कैसे उसको लगाना है और कैसे उससे फ्लावरिंग के लिए अगर आपके पास ऑलरेडी ही प्लांट है तो उसको फूलों के लिए कैसे तैयार करना है, कौन सा उसको फर्टिलाइज़र देना है, कितनी धूप में रखना है, कैसे पानी देना है, उससे रिलेटेड जो भी जानकारी मेरे पास होगी वही इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं। तो ये है आज का प्लांट जिसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखिए ये है रजनीगंधा। रजनीगंधा एक परमानेंट प्लांट होता है जो पूरा साल हमारे गार्डन में रहता है और ये बल्ब के थ्रू ग्रो होता है। इसके जो बल्ब हैं वो प्याज की तरह छोटे-छोटे होते हैं, बड़े भी होते हैं। और इसको आप अपने गार्डन में लगाना चाहते हैं तो इस समय आप इसके जो बल्ब हैं ऑनलाइन भी ले सकते हैं, नर्सरी से प्लांट भी आपको इस तरीके का मिल जाता है और न सीड शॉप से इसके आप बल्ब भी ले सकते हैं। बल्ब इसका आपको एक बल्ब जो है दस पंद्रह रुपये का मिल जाएगा। तो जहाँ से भी आपको आसानी से मिल जाए तो आप इसको अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप जब इसको नर्सरी से लेते हैं तो ये आपको पचास साठ रुपये का प्लांट भी मिल जाएगा या ज़्यादा कम भी मिल सकता है। तो इसको आप जब भी लाएँ नर्सरी से तो वेल ड्रेन मिट्टी में ग्रो कीजिए जिसमें गार्डन सॉइल, रेत और कुछ खाद मिला लीजिए। तो ऐसी मिट्टी बनाइए जिसमें पानी नहीं रुके और फंगिसाइड का जो प्रयोग है वो कीजिए अपनी मिट्टी में जिसमें इसको लगाना है। तो बल्ब वाले जो प्लांट होते हैं फिर वो ख़राब नहीं होते हैं। तो इस तरह की मिट्टी में आप इनको लगाइए और चार पाँच घंटे की धूप में रखिए तो फिर आने वाले मई जून में इसमें जो है फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए मेरा ये प्लांट जो आपको देख रहे हैं, मैंने ये ऑनलाइन अमेज़ोन से लिया था। इसके बल्ब मुझे मिले थे हंड्रेड रुपीज़ के, कोई दस दस बारह बल्ब जो मिले मुझे मिले थे। तो देखिए अभी तो बहुत ज़्यादा ही हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ये प्लांट मल्टीप्लाई होता है। रजनीगंधा में आपको दो तरह के बल्ब मिलते हैं, जिसमें जो है सिंगल पेटल के फूल आते हैं और डबल पेटल के फूल आते हैं। मेरे पास दोनों हैं। तो देखिए ये जो फ्लावर बल्ब होते हैं इनमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू होती है। तो इनको आप इस समय लगाने का अच्छा टाइम है। तो अगर आपके पास ऑलरेडी ही प्लांट है तो उससे अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए आप इस समय क्या-क्या कर सकते हैं। जैसे अभी अप्रैल मंथ का एंड हो रहा है तो अपने प्लांट को फूलों को तैयार, फूल उससे लेने के लिए उसके आप क्या कर सकते हैं, फूलों के लिए उसको कैसे तैयार कर सकते हैं। तो मेरा अभी मैं आपको प्लांट दिखाऊंगी, उसमें बहुत ही अच्छी सी जो है ग्रोथ शुरू हो गई है। ये देखिए, तो देखिए ये मेरा प्लांट है जिसमें बहुत ही अच्छे से ग्रोथ शुरू हो गई है और इसमें न्यू न्यू जो है इसकी शूट्स निकल रही हैं, इसकी ग्रोथ शुरू हो गई है। पहले तो इसके पत्ते जो है मैंने कट कर दिए थे तो इसके बल्ब ही नीचे थे, थोड़ा बहुत मैं पानी इनको देती रहती थी। और मैंने इनको मार्च में या फरवरी में मैंने इनको वर्मी कंपोस्ट भी दिया था। और देखिए अभी इनकी जो ग्रोथ है बहुत ही अच्छी हो गई है। और आज मैंने देखिए इसकी गुड़ाई करी है और गुड़ाई करके मैंने देखिए जो साइड साइड की मिट्टी है उसको मैं हटाऊंगी, क्योंकि अभी इसकी ग्रोथ शुरू हो गई है और इसका जो फूलों का सीज़न है वो भी आने वाला है। तो इस समय बहुत ही ज़रूरी होता है कि हम अपने प्लांट की जो है अच्छे से केयर करें, उसको अच्छे से फर्टिलाइज़र दें।
तो देखिए मैंने गुड़ाई कर ली है और मैं अभी जो है साइड साइड की मिट्टी जो है हटाऊँगी, क्योंकि मुझे यहाँ अभी इसको फर्टिलाइज़र देना है। तो देखिए मैं साइड साइड की जो मिट्टी है इसकी हटा रही हूँ। तो मिट्टी हटा के अच्छे से, बीच में तो बल्ब है, साइड साइड में बल्ब अभी नहीं है, तो साइड की मिट्टी हटा के मैं अच्छे से इसको फर्टिलाइज़र दूंगी। कौन कौन सा फर्टिलाइज़र दूंगी वो भी शेयर करूंगी। तो देखिए इस तरीके से आपने अपने प्लांट को इस समय फूलों के लिए तैयार करना है, अच्छे से इसकी गुड़ाई करनी है, क्योंकि अभी इसका फूलों का सीज़न आने ही वाला है। तो देखिए इसमें अगर आपके पास ऑलरेडी ही प्लांट है तो आपको अपने प्लांट में इस तरीके की ग्रोथ जो है देखने को मिलेगी। देखिए मैंने इतनी मिट्टी इसकी साइड साइड से निकाल दी है और मैं इसको अभी ये वाला फर्टिलाइज़र दूंगी। तो देखिए ये है फर्टिलाइज़र जो मैं अपने प्लांट को अभी देने वाली हूँ। तो देखिए ये है बोन मील और साथ में नीम खली। ये कुछ दिन पहले ही मैंने एक कोई एक महीना पहले अमेज़ोन से ही मंगवाए थे दोनों फर्टिलाइज़र, तो इसको मैं आज देने वाली हूँ। देखिए इस तरीके से अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो ये दे सकते हैं आप अपने प्लांट को इस समय। नीम खली से जो है हमारे प्लांट को फंगस नहीं लगेगा और साथ में जो बोन मील है उससे जो हमारे प्लांट की जो एनर्जी मिलेगी इसको फ्लावरिंग, अच्छी फ्लावरिंग करने के लिए। तो देखिए मैंने मिट्टी तो ऑलरेडी ही हटा ली है और मैं अभी चम्मच से इसमें ये फर्टिलाइज़र डाल रही हूँ दोनों मिला के। तो अगर आपके पास ये बोन मील और नीम खली है तो ये डाल सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट जो सिंपल होते हैं वो डाल सकते हैं, या काउडंग कंपोस्ट वो भी डाल सकते हैं। कोई भी फर्टिलाइज़र इस समय देना इसको ज़रूरी होता है, क्योंकि अभी एक महीने या डेढ़ महीने के बाद इसमें जो है फ्लावरिंग होगी। तो अगर हम इस समय इसको अच्छे से फर्टिलाइज़र देंगे तो ही हमारा जो प्लांट है अच्छे से हमें फ्लावरिंग देगा। तो ये अगर आप चाहते हैं कि अपने प्लांट में अच्छी फ्ला आपके प्लांट में अच्छी फ्लावरिंग हो तो इस समय फर्टिलाइज़र देना बहुत ही ज़रूरी होता है, तभी जो प्लांट है अच्छे से फ्लावरिंग कर पाते हैं। तो देखिए मेरे पास ये दोनों हैं तो मैं ये दे रही हूँ। मैंने इसको पिछले महीने ही जो है काउडंग कंपोज और वर्मी कंपोज दिए थे। तो अगर आपके पास ये हैं तो ये दे सकते हैं। कोई भी फर्टिलाइज़र इस समय इसको देना ज़रूरी होता है, इसकी फ्लावरिंग का सीज़न आने वाला है। तो जो भी आपके पास फर्टिलाइज़र हो तो इस समय आप अपने प्लांट को दीजिए, तो आने वाले सीज़न में इसमें जो है अच्छे से फ्लावरिंग होगी। और देखिए मैं इस तरीके से अच्छे से इसको दे रही हूँ, साइड साइड में डाला है, जब पानी डालूंगी तो सभी जड़ों को मिल जाएगा। तो देखिए अभी जो मैंने मिट्टी निकाली थी उसको भी मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ और उसके बाद इसको देना है पानी। तो पानी भी सिंपल नहीं देना है, उसमें भी मैं कुछ डाल के इसको दूंगी। तो देखिए इस तरीके से आपने पहले इसको अच्छे तरीके से जो फर्टिलाइज़र हमने डाला है तो उसको अच्छे तरीके से ढक लेना है। और देखिए ये प्लांट हमारा जो है थोड़ा सा जो तैयार हो रहा है फूल से लेने के लिए। तो देखिए अभी ये इसमें मिट्टी मैंने अच्छे से भर ली है और मैं अभी मैं इसको पानी दूंगी और पानी में डाल के देना है इसको माइक्रो न्यूट्रिएंट। ये देखिए ये है सीवीड एक जग भर के पानी लिया है मैंने और इसमें दो तीन बूंद जो है इसकी डाली है। ये है सीवीड लिक्विड है ये, इसलिए इसमें जो है ये भी प्लांट के जो फ्लावरिंग है उसको बूस्ट करता है और जो माइक्रो न्यूट्रिएंट की जो कमी होती है प्लांट को उससे जो है उसको भी पूरा करता है। और देखिए मैंने दो तीन बूंदें डाली हैं इस जग में, एक जग भर के पानी इसको दे रही हूँ और ये आपने पूरी मिट्टी में डाल देना है और प्लांट के आसपास भी डाल सकती हैं। और देखिए मैंने पूरे प्लांट पे ये डाल दिया। तो देखिए ये तीन फर्टिलाइज़र मैंने डाले हैं। तो इसी से जो हमारा प्लांट है इसको हर तरह की जो इसकी जो कमी है वो पूरी हो जाएगी और ये आने वाले सीज़न में बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। तो वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी। तो इस तरीके से आप अपने प्लांट को इस समय फूलों के लिए तैयार कर सकते हैं, इस तरीके से फर्टिलाइज़ करके। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से फर्टिलाइज़ करके और उसकी केयर करके आप अपने प्लांट को फूलों के लिए तैयार कर सकते हैं। एक डेढ़ डेढ़ महीने के बाद में इसमें जो है फूल आने लग जाएंगे। तो इस तरीके से आप इस समय अपने प्लांट की जो है केयर कर सकते हैं। तो अभी बात करूं इसकी सनलाइट की, कि इस प्लांट को आपने जो है कितनी सनलाइट में रखना है, तो इसको आप जो है तीन चार घंटे की या चार पाँच घंटे की धूप में रखना है, इसके ज़्यादा की धूप में इसको नहीं रखना है। पानी की बात करूँ कि गर्मी के दिनों में आपने इसको पानी कैसे देना है, तो पानी इसको जो है जब हम प्लांट को चार पाँच घंटे की या तीन चार घंटे की धूप में रखते हैं तो उसका जो पानी है वो डेली सूख जाता है। साथ में इसमें बहुत सारे ग्रीन ग्रीन पत्ते होते हैं जिनको सर्वाइव कराने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। मगर पानी आपने हमेशा इसको चेक करके ही देना है। अगर गमले की मिट्टी गीली है तो बल्ब वाले प्लांट को ज़्यादा भी पानी नहीं दिया जाता है। तो इतना पानी देना है कि इसके हल, हल्का सा जो मॉइस्चर है मिट्टी में बना रहे और प्लांट को जो पत्ते हैं उसको सूखे ना बगैर पानी की वजह से। तो इतना पानी आपने देना है इसको। और इस तरीके से आप अपने प्लांट की केयर करके उसको फूलों के लिए तैयार कर सकते हैं। पेस्ट अटैक इसमें कोई नहीं होता है। तो अच्छे से इस तरीके से ये प्लांट जो है फ्लावरिंग करता है और पूरा साल हमारे गार्डन में बना भी रहता है। वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।